तो हाई फ्रेंड आए देखिए मेरा एक रिमोट टूट चुका है और जो कि एक MP3 वाला रिमोट होता है MP3 प्लेयर जो होता है होता है और यह रिमोट मेरा तूड चुका है आप देख सकते हैं गिर यह था ऊपर से तूड चुका है अभी यह खराब हो गया है तो मैं एक दूसरा रिमोट जाओंगा भी बजार से लेक्श लेक्यां गा लेकिन उसमें कंडिशन ने रहती कि और जिनर्रमॉट लेने पेश क एक औरिजिनल रिमोट भी आता है वो बड़ा होता है वो बड़ा सेल वाला रिमोट होता है थोड़ा भारी क्वाल्टी का होता है इसके लिए उसका पैसा पांसो से हजार रुपई के तक्रीबन वो मिल जाता है जितना अच्छा क्वाल्टी होगा उतना अच्छा रेट होगा मतलब 400-500 के उपर यह जाता है और यह जो रिमोट होता है पुरा नया आपको सेल सहीद पुरा आपको जो इसमें जो बैटरी वाला सेल होता है 30 रुपए का तो यह देखे 30 रुपए वाला में ही रिमोट लेखे आया लेकिन इस रिमोट में एक यह प्रोब्लम आती है कि दुकान वाला बोलेगा इसका गारंटी नहीं है चेक भी नहीं करेगा आप ले जाओ और तुरांट 30 रुपए का रिमोट है वो चेक भी नहीं करेगा आपको दे लेकंनम छो लेका आता है और बबाल तो इस चेक करना है तो मैं आपको दिखा देता आ हो तो इसके के पिछे फञे को तो हमको को डिवाल निकालना होगा, क्योंकि इसका चेल को जो होता है कनेक्षन, उसको गड़ने कंड प्रनि को डारा जाता है कि भीकाल बान्म म खोंखकि को जो और ये remote है आपके पास camera तो आजकल हर किसी के पास smart phone है या तो camera है तो कोई भी camera होगा जो इसका LED होती है इंफ्रा-red LED होती है और इंफ्रा-red LED को हमारी आँखे नहीं देख सकती है बहुत rear case में बहुत ध्यान से देखेंगे तो देख सकती है नहीं तो कभी कभी तो भी नहीं देख सकती है और इसका एक ही solution है कि जो camera होता है चाहिए mobile का हो चाहिए DS large कुछ भी हो वो camera इस LED को देख सकता है जो इंफ्रा-red LED होती है remote की इसको देख सकता है तो देखिए मैं turn on turn आप करता हूं अभी camera को mobile screen पे आते हैं उसके बार मैं दिखाता हूं देखिए देखिए बरावर कोई भी button सब button बारी बारी आप डबाईए camera के आगे और screen में आप देख सकते हैं कि जो light जैसा जल रहा है वो camera में आपको दिखाई देगा लेकर आप आँखों से देखेंगे तो आपको दिखाई नहीं देगा क्योंकि आपकी आँखें रोसनी को नहीं देख सकती हैं जो उसका light निकलता है वो infrared LED का light उसकी रोसनी के आपकी आँखें नहीं देख सकती हैं तो ए देखिए camera जो होता है या DSLR या तो mobile कुछ भी मतलब आपको mobile में ही देख लिजा mobile तो हर जो भी हो सब में camera चालू किजिएगा और उसको दबा के वहां पे देख लिजिएगा अगर हमारी सब बटन में वो infrared light जलती है तो हमारा remote सही है तो दोस्तों यह छोटी सी एक जानकारी थी आप लोग के लिए आप लोग के लिए ऐसे ऐसे ही useful video में बनाता रहता हूं तो मिल अगले वीडियो में तब तक subscribe किजिएगा लाइक किजिएगा और कुछ सुझाओ हो तो comment जरूर किजिएगा